तो कैसे और तुम लोग तुम लोगों का फिर एक बार स्वागत हो चुका है तुम्हारे फेवरेट चैनल RishiRich में। तो आज फिर एक बार हम लोग कंटिन्यू कर रहे हैं हमारे Minecraft की वन ब्लॉक की सीरीज, जिसमें लास्ट टाइम हम लोग phase 4 में आ चुके थे और हमने नया बान बनाना शुरू कर लिया था। तो आज हम लोग वो बान किसी भी तरह से कंप्लीट कर लेंगे, क्योंकि अपने एनिमल्स यहाँ पे, जो कि मुझे बहुत डर लग रहा है कोई भी आके उनको मार देगा, इसीलिए उस बान को हम लोग कंप्लीट करेंगे। और साथ साथ मैं सोच रहा हूँ एक aquarium भी बनाऊंगा, जहाँ पे अपने जो भी फिश आ रहे हैं उनको हम लोग बचा के रखेंगे। और मैं सोच रहा हूँ यहाँ पे और थोड़ा बहुत चेंजेस कर लूँ, बाकी देखते हैं जैसे जैसे नए नए ब्लॉक्स मिलेंगे हम लोगों को, वो सोचूंगा मैं फिर हम लोग क्या क्या बनाएं। और यहाँ पे भी मैं एक थोड़ा सा पानी का एरिया बना लेता हूँ, क्योंकि क्या हो रहा है पता है, जो भी फिश आ रहे हैं उनको मैं अगर नहीं पकड़ रहा हूँ तो सीधा गिर के मर जाते हैं। तो इसीलिए इसके आसपास भी मैं सोच रहा हूँ फिलहाल के लिए phase 4 जो ओशन वाला है उसके लिए पानी का एरिया बनाता हूँ। बाकी देखते हैं बान अपना कितना बढ़िया लगेगा। फिलहाल तो मैंने बस 3 एनिमल्स के लिए नीचे जगह बना के रखी है, और यहाँ पे साइड में तुम लोग देख सकते हैं aquarium के लिए भी जगह बना के रखी है मैंने। आज इन दोनों को हम लोग कंप्लीट करेंगे और देखेंगे एक नया घर भी बनाना, क्योंकि ये बहुत पुराना घर लग रहा है और इसको मैं थोड़ा दूर भी ले जाना चाहता हूँ, क्योंकि हम लोग बहुत पास में और कोई भी आता है तो बहुत जल्दी से अटैक कर लेता है। यहाँ पे मस्त जगह पूरी हम लोग खाली करेंगे, क्योंकि इसको मैं एक बार हटा दूँ तो बहुत जगह मिल जाएगी मुझे घूमने के लिए। देखते हैं अभी जैसे जैसे ब्लॉक्स मिलेंगे वैसे करते हैं। चलो अभी बाहर जाके तुम लोगों को दिखाता हूँ कि मैं पानी वाला एरिया क्या बोल रहा था। यहाँ पे वाटर बकेट्स भी साथ में रख लेते हैं, बाई चांस अगर लग जाए तो। ये देखो अभी यहाँ पे देखो मैंने मस्त ऐसा स्टेयर्स लगा दिए आसपास, ब्लॉक्स लगा दिए मतलब, और पानी का एरिया बना दिया है। तो इससे क्या होगा, अगर मैंने समझो एक बार मछली मेरे हाथ से फिसल भी जाती है तो भी वो यहाँ पे गिर के बच जाएगी। बहुत सारी मछलियाँ अपनी मरी थी लास्ट टाइम, इस बार मैं उनको नहीं मरने दूंगा। और यहाँ से हम लोग आराम से बस सीढ़ी के पास में रह के जितना चाहिए माइन कर सकते। अगर समझो क्रीपर भी आ जाता है तो भी पानी के अंदर वो ब्लास्ट होगा तो इतना नुकसान नहीं होने वाला है। तो ये बहुत सही है, एक बार ओशन फेस चला जाएगा फिर सोचते हैं इसको हटाने का। अभी जल्दी जल्दी से इसको माइन करते हैं और देखते हैं और कितने सारे ब्लॉक्स मिल रहे हैं। ये जो भी डेड कोरल ब्लॉक्स हम लोगों को मिल रहे हैं ना, वो भी मैं aquarium में यूज़ करने वाला हूँ। उनको हम लोग फिर से यूज़ तो नहीं कर सकते, पर वो वहाँ पे सही रहेंगे। चलो जल्दी माइनिंग करते हैं। तो यहाँ पे अभी हम लोग माइन कर ही रहे थे, पर उतने में ही अपने को मिलने के लिए दो दोस्त आए। तो अभी जाते हैं, दिखाता हूँ तुम लोगों को। ये देखो यहाँ पे ये दोनों आ चुके हैं और अभी तो ये फंस चुके हैं, तो इतना कुछ अपने को अटैक नहीं करेंगे। पर इनमें से अगर एक भी ट्राइडन गिरा के जाता है तो बहुत सही मजा आ जाएगा। जल्दी से इनको खत्म करता हूँ और देखता हूँ ट्राइडन मिले तो बहुत सही। दोनों के हाथ में ट्राइडेंट है क्योंकि, पर ये लोग अगर ट्राइडन गिराते भी है ना तो भी मेरे को लगता है हेल्थ नहीं होगी इतनी, क्योंकि ये लोग मुझे मारने की कोशिश कर रहे तो ट्राइडन बार बार अटक रहा है। देखते हैं, मेरे ख्याल से ना लास्ट वाला ट्राइडन गिरा के गया, जो लास्ट में मरा था ना, आसपास तो कुछ गिरा नहीं है। देखता हूँ इन्वेंट्री में आया क्या। हाँ ये देखो, पर मैंने बोला ना हेल्थ नहीं होगी, मुझे लगा ही था क्योंकि ये लोग मुझे मार रहे थे ना, तो ट्राइडन की हेल्थ चली जाती है उतनी।
अभी जल्दी जल्दी मैं आगे माइन कर ही रहा था, उतने में और लोग मिलने आ गए। तुम लोगों को यहाँ से दिख रहा है, देखो सारे मॉन्स्टर गार्ड्स आ चुके हैं। मतलब आज ये लोग सब मिलके मुझे मारने के लिए प्लान बना के आए। एक के बाद एक कोई ना कोई तो आ ही रहा है ताकि मुझे आके मारे। वो तो अच्छा है मेरा घर पास में, मैं जल्दी से आके यहाँ पे छुप जाता हूँ। पर बाकी हम लोग थोड़ा संभाल के इनको देखते हैं कैसे ख़त्म करना है। मेरे पास ज़्यादा एरोज भी नहीं है तो मैं सबको नहीं मार सकता एरोज से, और थोड़े बचा के भी रखने पड़ेंगे, पता नहीं फिर से कोई आ जाए मारने के लिए। तो ऐसे पहले जो अंदर जो लोग हैं ना स्केलेटन, उनको ख़त्म करते हैं। मतलब उनके पास ट्राइडेंट है। अरे यार ये आता है ना, इसकी बीम अगर पूरी चार्ज हो जाती है ना तो हेल्थ ले लेगा, साथ साथ में दो तीन तो हेल्थ ले ही जाएगा ये, और आर्मर भी डैमेज कर लेगा ऊपर से। ये देखो यार पीछे ही पड़ गया ये। धीरे धीरे से मैं इनको मारने की कोशिश करता हूँ। ये स्केलेटन तो नहीं है मेरे ख्याल से, वो पानी वाले हैं ना, वो ड्राउन, उनके पास क्योंकि वो दिख रहा है, यहाँ से देख भी नहीं पा रहा हूँ ठीक से, पर ट्राइडेंट ही दिख रहा है। हाँ वही है वही है। तो इनको मारता हूँ जल्दी जल्दी धीरे धीरे, और इससे भी बचना है मुझे। <laughs> बार बार दरवाज़ा बंद कर लेता हूँ। इसकी बीम जैसी चार्ज होने वाली थी फटाफट मैं कॉन्टैक्ट मिटा देता हूँ। ये देखो अभी चार्ज हो ही गई थी, एक बार तो लग चुकी है मुझे। तो मैंने अच्छे कैरेट वैरेट खा लिया और फटाफट हेल्थ फुल कर ली। इसको ख़त्म कर लेते, रुको ख़त्म हो ही गया। ये देखो एक साथ में देखा दो दो हेल्थ ले गया मेरी, और ऊपर से तीन तीन लोग हैं बाहर, साथ में मारेंगे फटाफट ख़त्म कर लेंगे लोग मुझे। थोड़ा संभाल के रहता हूँ। बाकी दोनों मर गए मेरे ख्याल से, ये अकेला ही दिख रहा है, बाकी तो दिख ही नहीं रहे। तो इसको जाके ख़त्म कर लेंगे, ऐसा तो कुछ नहीं। इतने में तो ये हो जाएगा, इतने हेल्थ में ख़त्म कर सकते हैं उसको। हाँ देखो बाकी कोई बचा नहीं है। अच्छा है नीचे गिर गए। और ऐसे ही पूरा खुला रखूंगा ना तो धीरे अपने आप ही ये लोग मरते रहेंगे। अभी ये जो आए थे इनमें से कोई गिरा के नहीं गया लगता है, कोई ट्राइडेंट नहीं गिरा के गया। चलो कोई बात नहीं। तो <laughs> लेदर आर्मर क्यों दे रहे हैं अभी, क्या फ़ायदा लेदर आर्मर का। ये लोग यहाँ पे किसी को मार के तो नहीं गए, सारी मछली है ना अपनी, क्योंकि फिलहाल तो इतनी ही मछली आप कुछ नहीं कर सकते। चलो आ जाओ, छुप के इसके पास में जाता हूँ और इसको ख़त्म कर लेता हूँ जल्दी जल्दी। आ जा आ जा। अभी एक तो प्रॉब्लम ये है, इसको मारूंगा तो हाँ ये देखो इसको मारता हूँ तो मेरी हेल्थ जाती है, ऊपर से ये मुझे अटैक करता है, मतलब बहुत <laughs> परेशान बहुत करते हैं ये लोग। देख रहे हो इसको मार रहा हूँ फिर भी मेरी हेल्थ जा रही है। तो इनका यही है नॉकबैक जैसा है इनका, मतलब नॉकबैक तो नहीं कह सकते, थॉर्न्स है इनके पास। <laughs> जैसे हम लोग इनको मारेंगे हम लोगों को भी हिट लग जाती है। हेल्थ देख रहे हो बहुत जल्दी जल्दी लेते हैं। वैसे ये अकेला इसीलिए अच्छा है, इसको आराम से मार सकते। बाकी ज़्यादा लोग होते तो फिर इनको गिराने का ही कुछ हम लोग प्लान बनाते। चलो अपनी हेल्थ तो फुल हो गई है, फटाफट फूड भी फुल कर लेते हैं। ये हो गया फुल, चलो अभी जाके इसको ख़त्म कर लेते हैं। ये अकेला इतना ज़्यादा कुछ करेगा नहीं, अभी इस बार तो इसको ख़त्म कर ही लेंगे। वैसे इसकी हेल्थ भी मैंने थोड़ी खा ली है और एरोज थोड़े बचा के चल रहा हूँ, वरना तो इसको आराम से मार सकते थे दूर से। आ जाओ चलो अभी जल्दी से जाते हैं और इसको ख़त्म करते हैं। चलो अभी आधी हेल्थ तो चली गई इसकी, हो गया हो गया बस। अपनी हेल्थ अभी जा नहीं रही है, उसको चार्ज नहीं हो रहे दे रहा हूँ फुल। <laughs> जल्दी से उसको बाहर फेंक देते हैं। अरे बच गया यार, वो मेरे मछली को मत मार, यहाँ से छुप के अटैक कर रहा है, देखो कैसा शान है। यहाँ पे इसको पता है मैं ज़्यादा अटैक नहीं करूँगा, कोई मर जाएगा अपना साथ ही।
खत्म हो गया, बहुत सही। चलो ये क्या गिरा के गए, अरे बेस्ट है। अभी थोड़ा सा अपने सी लैंटर्न भी बना सकते हैं, एक या दो तो मैं शायद बना ही लूंगा, देखते। चलो और आगे माइनिंग करते हैं जल्दी जल्दी और फिर देखते क्या क्या करना है। अभी तक हमने बान या aquarium पे काम करना भी शुरू नहीं किया, बस कोई आके हम लोगों को मारना चालू हो जाता है। अभी देखते हैं इसमें क्या मिल रहा है। ये वाला कब से पड़ा है यहाँ पे, मैं बाहर आता हूँ तो फंस जाता हूँ। अरे बहुत सही, सी पिकल मिल गया, ये भी अपने aquarium में लगा सकते हैं आराम से, क्योंकि फिर नीचे लाइट रहेगी हम लोग। बाकी अच्छा हुआ, मैं सोच रहा था कि लैंटर्न बनाऊँ, पर ये अच्छा है, सी पिकल मिल गया ना, इससे भी बहुत लाइट रहेगी अपनी। और बाकी देखते हैं, अभी मेरे पास सामान तो हो चुका है, तो मेरे ख्याल से मैं सी लैंटर्न भी बना लेता हूँ। ये बढ़िया चीज़ है, मैंने सी लैंटर्न भी बना ली और सी पिकल भी है, तो ये बढ़िया है। अभी एक ही बना पाया हूँ, पर ठीक है, अपना छोटा सा aquarium होने वाला है तो उतने में तो काम बन जाएगा। आ जाओ, अभी तुम लोगों को फटाफट जाके दिखाता हूँ आखिर में हम लोग करने क्या क्या वाले। ये देख रहे हो, ये जो नीचे तीन मैंने बना के रखे वैसे ही सेम हम लोगों को ऊपर बनाना है, तो वो भी मैं जल्दी जल्दी बना लूँगा। यहाँ पे फिर थोड़ी सी जगह बना के फिर पिलर्स भी बना लूँगे। और यहाँ से देखो सीढ़ियाँ लगा दिए और अपने aquarium की जगह देख लो तुम लोग। यहाँ पे मैंने वो डेड कोरल ब्लॉक्स लगा दिए, ऐसी आड़े टेढ़े कैसे भी लगा दिए, और जैसे जैसे मुझे मिलते जाएंगे बाकी उनको भी फिल कर दूंगा। और फिर बचा हुआ मैं सोच रहा हूँ कि अपने ओक या फिर ऐसी कोई लॉग यूज़ करके कर लेंगे। चलो अभी यहाँ पे मैं मस्त ट्रीज प्लांट कर रहा था और फिर प्लैंक्स लेके आ रहा था और अपने बांध पे काम कर रहा था, उतने में और लोग मिलने आ गए। तो आज अपना <laughs> पूरा टाइम किसी ना किसी को मारने में ही जा रहा है। ये देखो, ये तीन पिलेजर्स आ गए, पता नहीं कहाँ से आ गए, अपने आप स्पॉन हो गए। और अभी ये लोग कब से घूम रहे मुझे मारने की कोशिश कर रहे, पर मैं बाहर नहीं जा रहा हूँ, तो वो लोग अभी तो फिलहाल कुछ कर नहीं रहे। मैं मस्त यहाँ पे ट्रीज ग्रो कर रहा था, मस्त अपने बांध पे काम चल रहा था, पर आज कोई चाहता ही नहीं हम लोग कुछ बनाए। अभी फटाफट से बो लेके आता हूँ और इनको भी खत्म करता हूँ। चलो जल्दी से बो लेके आता हूँ। अभी यहाँ पे बो तो लेके आ चुका हूँ, अब जाके इनको खत्म करते हैं फटाफट से। ऐसा ही चलता रहे तो आज तो हम लोग कुछ बना नहीं पाएंगे, बस आज फाइट करते रह जाएंगे, हर किसी को आके जो भी आ रहा है उसको खत्म करने की कोशिश करेंगे। अरे यार एरोज भी बहुत कम है, इतने में सबको तो नहीं मारेंगे। रुको एक आइडिया करते हैं, उनमें से एक तो मर गया नीचे गिर के, और ये इन दोनों में से एक तो खुद को ही मारेगा। देखो ऐसे सामने खड़ा रहूंगा ना, ये देखो <laughs> देख रहे हो पीछे वाला वो आगे वाले को खत्म करे जा रहा है, हम मारते रहे बस। एक बार ये आगे वाला खत्म हो जाए ना, फिर जाके पीछे वाला अकेले को तो हम लोग तलवार से खत्म कर देंगे, बस हो ही गया। और एक या दो शॉट मार ले फिर ये खत्म हो जाएगा। ये देखो खत्म कर खत्म कर, हो गया। <laughs> ये देखो इसने खुद ने ही अपने साथी को खत्म कर लिया। अब ये अकेला क्या करेगा, अब इसको खत्म कर लेते तलवार से। अरे यार बहुत दूर फेंक रहा था, रुको इसको तो खत्म कर ही लेंगे। ये हो गया, बहुत इजीली इनकी रेड खत्म कर ली। पर ऐसे ये बार बार आते रहेंगे, इससे अच्छा जल्दी जल्दी से काम करते हैं। और सोचा को एक एक्सपी फार्म भी बना लेता हूँ यार, क्योंकि एरोस खत्म हो रहे बहुत जल्दी।
अभी यहाँ पे देखो अपना काम मैंने काफ़ी ज़्यादा कर लिया है, बहुत देर से इनसे बच के मैंने ख़त्म कर लिया है। तुम लोगों को बाहर जाके दिखाता हूँ कैसे लग रहा है। ये देखो मैंने ऊपर तीनों और रूम बना लिया है और फिर अपने सारे एनिमल्स को भी ले जाऊंगा वहाँ पे। देख रहे हो बहुत बढ़िया, अपना एटलीस्ट बांध तो काम थोड़ा कंप्लीट हो चुका है। अरे यहाँ पे देखो मस्त म्यूजिकल डिस्क मिली है, पर उसके लिए बजाने के लिए म्यूजिक बॉक्स तो है ही नहीं हमारे पास। देखते हैं वो भी बना लेंगे बाद में। अभी फ़िलहाल जो काम बचा है वो बस aquarium का काम बचा है, तो उसके भी जल्दी जल्दी से मैं जो भी सैंड मिली है उससे ग्लास बनाता हूँ और आसपास मस्त ग्लास लगाता हूँ। ज़्यादा बड़ा मैं नहीं करने वाला हूँ, दो फ्लोर ग्लास लगाऊंगा बस। देखो यहाँ पे कैसा लग रहा है मस्त। मैंने बहुत सारे टॉर्चेस लगा दिए, वहाँ से सारे टॉर्चेस निकाल दिए। और यहाँ पे जो बीच में पिलर है वो भी मैं जल्दी जल्दी लगा दूंगा। ऊपर चल के भी तुम लोगों को दिखाता हूँ कितना क्या क्या हुआ है, क्योंकि जहाँ पे अपना ये देखो यहाँ देख रहे हो अभी और बहुत सारा फिल करना है। उसके बाद जो बचा होगा वो तो मैं सर सीधा वुड लगा दूंगा वहाँ पे। ये भी देखो अब जल्दी से एनिमल्स को लेके आते हैं और फिर अपना aquarium का भी काम कंप्लीट करता हूँ। बाकी बीच बीच में ये लोग बार बार आते ही जा रहे हैं, ये पिलेजर्स बहुत बार आ रहे हैं, उनको मारने में बहुत टाइम जा रहा है मेरा। पर जल्दी से इसको कंप्लीट करते हैं। अभी चलते हैं जल्दी से और जो भी बचा हुआ सामान है वो लेके आता हूँ मैं और फिर आगे का काम शुरू करता हूँ जल्दी जल्दी से। देख रहे हो दूर से देखो कैसा लग रहा है, बहुत सही लग रहा है। और जैसे ही अपने एनिमल्स वहाँ ले जाऊँगा घर भी हटा दूंगा और मैं सोच रहा हूँ कि एक नया घर भी बना देता हूँ, पर वो ब्लॉक्स मिलने चाहिए। ऐसे बहुत बढ़िया बढ़िया ब्लॉक्स मिलेंगे ना, उस पर देखते आगे क्या बनाना है, वरना हमारा phase 4 ख़त्म ना हो जाए। चलो जल्दी से आगे देखते हैं और क्या क्या काम है। तो यहाँ पे अभी मैंने aquarium भी बना लिया है और अपने सारे एनिमल्स को भी लेके जा चुका हूँ। और उतने में मैंने देखा ये वाला अपना चेस्ट आ गया, मतलब ये लास्ट है और इसके बाद अपना phase 5 आ जाएगा। मैं तो सोच रहा था और बहुत सारे ब्लॉक्स मिलेंगे और उससे और आज मस्त घर भी बना देंगे, पर बहुत ज़्यादा तो मुझे सैंड मिली, बाकी ज़्यादा कुछ अच्छा मिला नहीं। चलो अभी जल्दी से जाते हैं। ट्राइडन भी मिल चुका है एक बढ़िया सा नया। ये जो भी दो दो नई फिश मिली है उनको भी जाके रख देते हैं। और यहाँ पे मैं फिर नीचे आके तुम लोगों को दिखाता हूँ कैसे मैंने अपने सारे एनिमल्स यहाँ पे रख दिए। अब कोई टेंशन नहीं, यहाँ पे कोई भी उनको ख़त्म नहीं करेगा, ये लोग आराम से रह सकते हैं। और ये देखो कितना मस्त लग रहा है, फुल कलरफुल लग रहा है। छोटा सा बनाया पर बहुत बढ़िया लग रहा है। और यहाँ पे अपनी जो भी फिश थी आराम से रह सकती है। बाद में मैं दोनों टर्टल्स को भी लेके आ जाऊंगा यहाँ पे, वो लोग भी आराम से यहाँ पे रह जाएंगे। है कि नहीं, कितना मस्त कलरफुल लग रहा है और लाइट भी बहुत बढ़िया लग रहा है। चलो और यहाँ पे देखो ऊपर मैंने सारे मस्त वाले मॉब्स रखे जिनसे खाना मिल जाएगा, मतलब चिकन है, फिर पिग है और फिर लास्ट में अपने काव भी है। और नीचे अपने जो भी दो बचे हुए एनिमल्स थे, एक फॉक्स था और ये पोलर बियर, उनको रख दिए। और अपने डॉग्स तो उधर ही है, उनके लिए अच्छा सा घर बना देंगे बाद में। यहाँ पे देखो गैप रख दिया है मैंने, कोई नहीं है वहाँ पे। जो भी नया एनिमल कोई मिलता है तो हम लोग उसको वहाँ पे रख देंगे।
यार दोस्तों अपना phase 4 तो बहुत जल्दी चला गया, मतलब इतने कोई मस्त वाले ब्लॉक्स तो मिले नहीं और कुछ ज़्यादा बना सकते बढ़िया वैसा भी कोई चीज़ मिली नहीं ज़्यादा, तो हम लोग मतलब रेड जो हो रही थी उनको ही मार रहे थे। ये देखो अभी अपना अगले टाइम से मस्त phase 5 शुरू होगा, जो कि पता नहीं कौन सा होगा, उससे कुछ अच्छा मिलना चाहिए जिससे हम लोग कोई मशीन्स बना पाए। मैं सोच रहा था आज घर बनाऊंगा पर वो भी नहीं बनाया, पर हम लोग अगली बार एक बढ़िया सा घर भी बनाएंगे। और सबसे पहले मैं सोच रहा हूँ कि एक एक्सपी फार्म बनाऊँ, क्योंकि जिनमें मैं स्केलेटन को मार के बहुत सारे एरो ले सकता हूँ ताकि कोई भी आए तो उनको ख़त्म कर लेंगे। तो यार दोस्तों जब तक अपना phase 5 आ रहा है, अगर तुम लोगों ने इस वीडियो को अब तक लाइक नहीं किया तो जल्दी से जाके इस वीडियो को लाइक करो और मुझे कमेंट करके बताओ कि तुम लोगों को अपना कौन सा बिल्ड पसंद आ रहा है और आज का एपिसोड तुम लोगों को कैसा लगा। तो मैं से जो भी लोग आज हमारे चैनल पर पहली बार आए और तुम लोगों को ऐसी वीडियोस पसंद आती है तो दोस्तों तुम लोग अपना प्यार दिखा सकते हो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके। अब देखते हैं जल्दी से अपना phase 5 कौन सा आने वाला है। ये बस हो ही चुका है, आखिरी 10 सेकंड बचे। कुछ अच्छा वाला फेज आना चाहिए जिसमें हम लोगों को बढ़िया बढ़िया चीज़ें मिले, जिससे हम लोग कुछ सही सही चीज़ें बना सकते हैं। phase 4 में ज़्यादा कुछ मिला नहीं था। अरे बहुत सी जंगल आया है, मतलब हम लोग को बहुत सारा कोबल स्टोन तो मिल ही जाएगा। देखते हैं अगली बार स्टोन से कुछ बनाते हैं। हमने अभी तक स्टोन से कुछ भी नहीं बनाया, पर उतना ज़्यादा स्टोन मिला भी नहीं था। तो दोस्तों इसी बात के साथ आज के वीडियो तो हम लोग बस यही तक रखने वाले हैं। मैं तुम्हें मिलूंगा Minecraft के OneBlock series में अगली बार, तब तक के लिए बाय बाय।